अपने छोटे से घर के सामने एक बच्चा फटे पुराने कपड़ों में बैठा हुआ था कि तभी वहाँ एक जोतिशी आया और उस लड़के का हाथ देख कर वो उसका भविश्य बताने लगा जोतिशी ने कहा ये लड़का जिन्दगी में बड़ा आदमी बनेगा बहुत सफर करेगा और अपना साथ मंजिला घर बनाएगा ये सुनकर वहाँ मौजूद लोग हसने लगे और कहने लगे ये अमीर बनेगा लड़का भी हसने लगा पर उसने सोचा कि क्यों न किसमत आजमाई जाए तो वो लड़का मुंबई गया बड़ा आदमी बना और उसने साथ मंजिला इमारत भी बनाई उस लड़के का नाम था नुसेरवान जी टाटा ये थे जमशेद जी टाटा के पिता नुसेरवान जी अगर घर से निकलते ही नहीं तो आज शायद टाटा ग्रूप का नामों निशान तक नहीं होता सन 1849 में छोटे से कस्बे नवसारी में जमशेद जी का जन्म हुआ उस वक्त उनके पिता नुसेरवान जी सिर्फ सत्रह साल के थे तब ये परिवार पुजारी का काम किया करता था ये वो जमाना था जब चपल अमीरों का और सूने के आभूशन सिर्फ राजा महराजाओं के शौक हुआ करते थे समाज के पाश तोड़ कर दूर शहर में व्यापार शुरू करना कोई आम बात नहीं थी ऐसे में भविश्यवानी तो बस एक बहाना था नुसेरवान जी बस अपने बच्चे को अच्छी शिक्षा और बहतर भविश्य देना चाहते थे इसलिए वो केवल 20 साल की उम्र में पत्नी जीवन बाई और बेटे जमशेद जी को लेकर मुंबई चले आए मुंबई में नुसेरवान जी ने कॉटन एक्सपोर्ट का कारोबार शुरू किया इससे जो भी मुनाफ़ा होता था वो जमशेद जी की अच्छी पढ़ाई और घर पर वो खर्च कर दिया करते थे जमशेद जी ने अंग्रेजी में भी शिक्षा लिया हाला के उनके पिता फीस भर सकते थे पर अक्सर अच्छे गुनों के चलते जमशेद जी की फीस माफ हो जाती जमशेद जी ने एलफिस्टन कॉलेज में प्रवेश लिया और अपनी पढ़ाई के दौरान ही कीराबाई दबू से उन्होंने विवाह कर लिया तब बाल विवाहा आम बात थी यूँकर ये सभी लोग बाल विवाहा ही करते थे जमशेद जी के पिता की तो केवल पांच साल की उम्र में शादी हुई थी पढ़ाई पूरी करने के बाद जमशेद जी पिता के व्यापार में हाथ बटाने लगे पर वो उस व्यापार को आगे बढ़ाना चाहते थे शिक्षा के बलबूते पर वो कुछ बढ़ा करना चाहते थे और ये बात एक दिन उन्होंने अपने पिता को बताई बाबा, हमें अपना व्यापार बढ़ाना चाहिए हाँ बेटा, कुछ योजनाएं भी हैं मेरी, पर क्या तुम करोगे? हाँ बाबा, आप एक मौका तो दीजिए मैं सूच रहा था तुम होंग कॉंग चले जाओ, और वहाँ व्यापार बढ़ाओ जी बाबा, मैं आपको बिल्कुल निराश नहीं करूँगा और फिर 1858 में निकल पड़ा, 20 साल का नौजवान होंग कॉंग बिल्कुल अपने पिता की तह, पत्नी हीराबाई और बेटे दोराब जी को लेकर एक नए कल की खोच में, वहाँ उन्होंने जल्द ही अपनी एक कमपनी शुरू की जो चीन में उरूई और अफीम निर्यात करती और उसके बदले भारत में चाई, डालचीनी, रेशम, कपड़े, चीनी और सोना आयात किया जाता अफीम का नाम सुनकर अब चौकिय मत सिविल वार का दौर था, युद्ध में घायल सैनिकों को दर्द से निजात दिला कर फिर से लड़ने के लिए तैयार करने में उन्हें अफीम खिलाई जाती थी तब ये लीगल भी था और इसकी मांग भी थी 1861 में जमशेद जी ने देखा कि इंगलंड जो अमेरिका से रूई आयात किया करता था वो आयात सिविल वार की वजह से बंद हो गया है और उन्हें यहां पर मौका दिखाई दिया जमशेद जी ने भारत से इंगलंड दुगने भाव से रूई निर्यात करना शुरू की और व्यापार देखते ही देखते इतना बढ़ने लगा कि 1864 में वो कारोबार के लिए लंडन जाकर सेटल हो गए उन्हें अब लगी रहा था कि वो पिता के दिये शब्दों पर खरे उतर रही हैं कि तभी 1865 में अमेरिका का सिविल वार खत्म हो गया और इंगलंड दोबारा अमेरिका से सस्ते दामों में रूई खरीदने लगा पहराल जमशेद जी की कमपनी बहुत घाटे में चलने लगी दिवेशकों ने पैसों का तकाजा करना शुरू कर दिया जमशेद जी ने सब को भरोसे में लेकर पैसे लोटाने का वादा किया और निवेशकों के कहने पर खुद की कंपनी में लिक्विडेटर के तौर पर बीस पांड सैलरी लेकर वो काम करने लगे उधर मुंबई में भी व्यापारियों के बुरे हाल थे कुछ रूई के व्यापारियों ने तो आत्महत्या तक कर ली थी पर नुसेर वान जी पैसों से ज्यादा लोगों के भरोसे को कायम रखना चाहते थे और उन्होंने मुंबई का अपना साथ मन्जिला घर और जमीन बेच कर सभी निवेशकों के पैसे लोटाए टाटा परिवार शून्य हो गया था पर अनुभव बाकी था और अनुभव की ताकत हाथों की लकीरों तक को बदल देती है चमशेद जी नाम के चिंगारी जल्द ही ज्वाला बनने वाली थी वो अब व्यापार नहीं बलके बिजनस करने वाले थे वो गर के चिंगता ह permits जाय थाख राए है झाल